दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा के अंदर विधानसभा चुनाव नज़दीक है, ये तो तय है। विधानसभा चुनाव की घोषणा भी बहुत जल्दी हो सकती है, ये भी तय है। ऐसा भी लग रहा है कि जैसे हरियाणा विधानसभा का चुनाव अपने तय समय यानी कि जो अक्टूबर नवंबर में होना है उससे पहले भी कहीं घोषित ना हो जाए, क्योंकि चुनाव आयोग की कुछ तैयारियां ऐसी चल रही हैं जिसको देखकर लग रहा है कि संभवतः अगस्त के अंतिम सप्ताह में या सितंबर के शुरू में चुनाव घोषित हो जाए। चुनाव को लेकर तमाम राजनीतिक दल अपनी रणनीति बना रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के लिए चुनौती है हैट्रिक बनाना, तो कांग्रेस के लिए चुनौती है दस साल बाद अपनी सरकार लेकर के आना। हालांकि तमाम राजनीतिक पार्टियों की अपनी रणनीति चल रही है, लेकिन मुख्य आ जाता है भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस। तो कल यानी कि शनिवार को भारतीय जनता पार्टी ने जहां रोहतक के अंदर बैठक कर अपनी रणनीति बनाई, अपने रोहतक कार्यालय में, हरियाणा प्रदेश भाजपा का जो कार्यालय है वहां बैठ के भाजपा के तमाम नेताओं ने, भाजपा के प्रदेश प्रभारी, भाजपा के प्रदेश के चुनाव प्रभारी, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष और बाकी तमाम नेताओं ने बैठकर रणनीति बनाई। तो दूसरी तरफ कांग्रेस की भी स्ट्रेटेजी कमेटी की बैठक हुई कि अपनी वो रणनीति बनाएं कि जिससे कि हरियाणा विधानसभा चुनाव को जीता जा सके। जो भारतीय जनता पार्टी ने बैठक करके रणनीति बनाई उसके अंदर तो उन्होंने अपनी दो सूचियां जारी कर दी, चुनाव समिति और चुनाव प्रबंधन समिति की। दूसरी तरफ जो कांग्रेस ने अपनी स्ट्रेटजी कमेटी की बैठक की, उस बैठक के अंदर लगभग पचास के आसपास नेता शामिल हुए, लेकिन उसके अंदर कई बड़े नाम थे जो शामिल नहीं हुए। मैं आपको बताता चलूं कि कांग्रेस ने पिछले दिनों अपनी एक कमेटी घोषित की थी जिसके अंदर कि चुनाव कैसे लड़ा जाए, चुनाव कैसे जीता जाए, चुनाव का कैंपेन कैसे चले हो, इस रणनीति को बनाने के लिए हरियाणा के तमाम कद्दावर नेताओं को लिया था। दीपक बाबरिया जो हरियाणा के प्रभारी हैं, वो इस समिति के, आप उनको संयोजक मान लें, कर्ता धर्ता मान लें, वो हैं। उनके साथ में पूर्व मुख्यमंत्री bhupinder singh hooda, Haryana Congress के अध्यक्ष चौधरी उदयभान, kumari selja, इनके साथ में रणदीप सिंह सुरजेवाला, चौधरी वीरेंद्र सिंह और बाकी तमाम नाम हरियाणा के नाम, जिनके अंदर की पूर्व मंत्री करण सिंह दलाल का नाम भी है, फरीदाबाद लोकसभा के कैंडिडेट महेंद्र प्रताप का नाम भी है, हिसार के सांसद जेपी का नाम भी है, यानी कि पचास से ज़्यादा नाम इस कमेटी में, इस लिस्ट में शामिल थे।
उस कमेटी की पहली बैठक हुई शनिवार को, कल यानी कि दिल्ली में कांग्रेस कार्यालय के अंदर। उस बैठक के अंदर दीपक बाबरिया मौजूद थे, उस बैठक के अंदर भूपेंद्र सिंह हुड्डा मौजूद थे, उस बैठक के अंदर चौधरी उदयभान मौजूद थे, उस बैठक के अंदर सतपाल ब्रह्मचारी भी थे, उस बैठक में वरुण मुलाना भी थे। यानी कि जो कांग्रेस के पांच सांसद बने हैं, उन पांच सांसदों में से तीन सांसद उस बैठक में थे। दो सांसद जो नहीं थे वो kumari selja भी नहीं थी और उस बैठक के अंदर में दीपेंद्र हुड्डा भी नहीं थे। बैठक में जेपी भी नहीं थे, दो सांसद थे, तीन नहीं थे। जो हिसार के सांसद जयप्रकाश वो भी नहीं थे। उस बैठक के अंदर रणनीति बनाई गई चुनाव जीतने की, चुनाव लड़ने की, तमाम नेताओं के विचार लिए गए, उनके सुझाव लिए गए कि चुनाव मैदान में कैसे उतरना है। मैं आपको बताता चलूं कि हरियाणा के अंदर पांच लोकसभा की सीट जीतने के बाद कांग्रेसी दमादम है, कांग्रेसी मस्त हैं। उनके अंदर ये बात ज़रूर है कि उन्होंने पिछली बार से अपना वोट शेयर भी काफ़ी बढ़ा लिया और पांच सांसद भी जिता लिए। 2019 के चुनाव में हरियाणा से कांग्रेस के एक भी सांसद नहीं था, जीरो पे आउट हो गई थी कांग्रेस। और 2014 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस का हरियाणा से मात्र एक सांसद था, दीपेंद्र हुड्डा, जो 2019 आते आते हार गए। और अब 2024 में कांग्रेस के पांच सांसद बन गए, दीपेंद्र हुड्डा बन गए रोहतक से, सैलजा बन गई सिरसा से, जेपी बन गए हिसार से, वरुण मुलाना बन गए अंबाला से और सतपाल ब्रह्मचारी बन गए सोनीपत से। नौ सीटों पर कांग्रेस लड़ी थी, चार पर कांग्रेस ने जीत लिया, जिससे कांग्रेस के नेताओं का, कार्यकर्ताओं के हौसले तो बुलंद हैं, लेकिन जिस प्रकार से कांग्रेस नेताओं के बीच में चल रहा है, अगर माने तो जो पहली बैठक थी रणनीति बनाने के लिए, उस बैठक के अंदर ही अगर नेता नहीं पहुंचे, चलिए दीपेंद्र हुड्डा तो यूँ हुआ कि चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा वहाँ बैठक में मौजूद थे, kumari selja का भी कह सकते हैं भाई चलो वो अपनी यात्रा में मौजूद थी, लेकिन रणदीप सुरजेवाला भी नहीं थे। तो ये नेता जिनको भूपेंद्र सिंह हुड्डा के विरोधी गुट में के रूप में जाना जाता है, कहा जाता है कि Haryana Congress में दो गुट हैं, एक हुड्डा साहब वाला गुट चलता है, दूसरी तरफ kumari selja वाला चलता है। हालांकि इस समय दोनों गुट अपनी यात्रा निकाल रहे हैं। कल जिस समय ये बैठक चल रही थी, आप लगभग उसी समय में मान लें कि फरीदाबाद के अंदर दीपेंद्र हुड्डा आए हुए थे, उनकी बड़खल के अंदर जो कांग्रेस हिसाब मांगे, हरियाणा हिसाब मांगे यात्रा चल रही है, वो पदयात्रा थी। kumari selja भी अपनी किसी यात्रा में ज़रूर होंगी, क्योंकि आज सुबह वो नारनौंद में थी। अलग से वीडियो में चर्चा करूंगा आपसे नारनौंद को लेकर के और kumari selja की रैली सभा को लेकर के। लेकिन बड़ी बात यह है कि जो कांग्रेस की स्ट्रेटजी बनाने की कमेटी थी, जिसके अंदर कांग्रेस ने रणनीति बनानी थी, जिसके अंदर दीपक बाबरिया थे, भूपेंद्र हुड्डा, मतलब तमाम नेता थे, लेकिन उस बैठक से kumari selja का नदारत रहना, उस बैठक के अंदर रणदीप सिंह सुरजेवाला का ना होना, उस गुट के नेताओं का ना होना, मान लीजिए दोनों बड़े चेहरे हैं। और उसके बाद में क्योंकि विधानसभा चुनाव नज़दीक है, विधानसभा चुनाव को लेकर के भी रणनीति थी और ये भी तय जरूर होना है कि कौन से नेता के खाते में कौन सी सीट दी जाए, कौन सा नेता चुनाव जीत सकता है। सबसे प्रमुखता तो यही होनी चाहिए कि चुनाव जीत कौन सकता है। हालांकि कांग्रेस के दोनों नेताओं ने, मैं चाहे hooda साहब का नाम लूँ चाहे kumari selja का नाम लूँ, दोनों ने हर विधानसभा क्षेत्र के अंदर अपने कैंडिडेट्स की लिस्ट तैयार की हुई है। दोनों के अपने चेहरे तैयार किए हुए हैं कि किनको टिकट देना चाहिए। लेकिन इसके बाद भी आएगा कि आखिर उनमें से जीतने वाला कौन हो, क्योंकि केवल चेहरा उतार देने से, केवल कैंडिडेट दे देने से तो बात नहीं बनने वाली। पार्टी को अगर सत्ता में आना है, कांग्रेस को अगर सत्ता के नज़दीक पहुंचना है, तो फिर सत्ता में आने के लिए 46 विधायक तो चाहिए। हरियाणा में 90 सदस्यीय विधानसभा है, अगर सरकार बनानी है तो 45 के बाद में एक और जुड़ेगा तो 46 विधायक मिलेंगे तो ही सरकार बन सकती है। अगर बहुमत नहीं होगा तो सरकार नहीं बन सकती। पिछले विधानसभा चुनाव में आप देखें तो 2019 में कांग्रेस को 30 विधायक मिले, हालांकि बाद में एक और जुड़ा 31 हुए और बाद में वो घट गए जब लोकसभा चुनाव आ गया, वरुण मुलाना का इस्तीफा हो गया, इधर चली गई कुमारी किरण चौधरी छोड़ करके बीजेपी को, बीजेपी में चली गई कांग्रेस को छोड़ करके। मतलब आप माने तो ये सब कुछ जो है स्ट्रेटजी बनाना, रणनीति बनाना कि किस प्रकार से चुनाव के अंदर अपना बेहतर प्रदर्शन किया जा सके। लेकिन जब उस कमेटी के अंदर जो रणनीति बनानी है उसके अंदर अगर प्रमुख नेता ही नहीं जाएंगे तो फिर क्या होगा। और उस पर देखें तो दीपक बाबरिया कल गुस्सा खा गए। कांग्रेस के नेता दीपक बाबरिया से पूछ लिया अखबार नवीसों ने कि kumari selja नहीं आई हैं इस बैठक के अंदर, रणदीप सुरजेवाला नहीं आए हैं, तो फिर आखिर चुनाव में कैसे पार करेंगे। दीपक बाबरिया इस बात से गुस्सा हो गए। दीपक बाबरिया ने यह कहा कि आप लोग तो सुपारी लेकर के आते हैं। एक तरफ तो आपकी पार्टी के अंदर ही अगर नेता कार्यकर्ता आपकी अनदेखी कर रहे हैं, नेताओं की अनदेखी कर रहे हैं, और उसका ठीकरा अगर आप किसी अखबार नवीसों पर, खबर नवीसों पर, मीडिया के लोगों पर फोड़ें, वहाँ तक तो ठीक है। लेकिन सबसे प्रमुख बात तो ये बन जाती है ना कि आखिर इतनी बड़ी जब आप कमेटी की बैठक करने जा रहे हैं जिसके अंदर आप पूरी रणनीति बना रहे हैं कि आखिर सरकार में कैसे आया जाए, जिस बैठक के लिए प्रोग्राम, ये एकदम से बैठक नहीं हुई थी, जो कल यानी कि 10 तारीख को जो बैठक कांग्रेस की हुई, इसकी घोषणा एक सप्ताह पहले हो चुकी थी कि कांग्रेस जो उन्होंने अपनी 50-52 सदस्यीय जो कमेटी बनाई है, जिसने ये रणनीति बनानी है कि किस प्रकार से विधानसभा चुनाव को जीता जाए, उस कमेटी की बैठक होगी।
और उस कमेटी की बैठक में ही अगर तमाम नेता नहीं जाएंगे तो फिर सवाल तो उठेगा। लेकिन सवाल उठने के बाद में कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी अगर गुस्सा खा जाएं, वो ये कहने लगे कि आप तो सुपारी लेकर के बात करते हैं, तो ये सुपारी वाली बात तो भले ही वो उनकी अपनी कौन सी सोच की उपज हो, लेकिन ये बात तो ज़रूर जाएगी कि अगर आपके नेता नहीं होंगे, आपके नेता जिस रणनीति को आप बनाने जा रहे हैं उसके अंदर नहीं होंगे, तो फिर वो रणनीति आपकी कामयाब आखिर होंगी कैसे। हालांकि दीपक बावरिया ने यह भी कहा कि भाई हम अपने उन नेताओं से जो नहीं आए हैं उनके विचार भी ले लेंगे, सुझाव भी ले लेंगे, पत्र ले लेंगे, सब कुछ ले लेंगे। लेकिन बात यही आ जाती है कि सत्ता में आने के लिए या अपना शासन लेने के लिए सबसे ज़रूरी होता है अनुशासन। और अनुशासन की डोर से बंद करके जब नेता और कार्यकर्ता मैदान में उतरते हैं तो फिर चुनावी मैदान को फतेह करने की उम्मीद ज़्यादा बन जाती है। मैं आपको बता ही रहा था कि कांग्रेस पांच सांसद जीतने के बाद दमादम है। कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में, नेताओं में उत्साह इस समय पूरे उफान पर है। लेकिन जिस प्रकार का एक तरफ कार्यकर्ताओं का जोश, पार्टी नेताओं का जोश, और उसके बाद में अगर पार्टी नेताओं की खेमेबंदी, अगर नेताओं की खेमेबंदी रहती है तो वो कहीं ना कहीं संगठन को नुकसान देती है। और आप माने तो 2019 में भी यही हुआ और कांग्रेस के अंदर 2014 में भी यही हुआ। 2019 में तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी ने खुद माना कि अगर टिकटों का वितरण सही होता तो फिर और अच्छे रिजल्ट आते। आप देख लें तो 2019 के अंदर भी कांग्रेस के अंदर यही सब कुछ चला था। अशोक तंवर एक तरफ थे, एक तरफ kumari selja थी। kumari selja उन दिनों प्रदेश अध्यक्ष बन चुकी थी, दूसरी तरफ भूपेंद्र सिंह हुड्डा गुट था। हुड्डा साहब के कई समर्थकों के टिकट कटे तो फिर कई ऐसे नेता थे जिनके कांग्रेस ने टिकट काट दिए जो तंवर समर्थक थे, सैलजा समर्थक थे, और वो बाद में किसी और पार्टी में जाकर के विधायक बने। उसके अंदर आप कई नाम ले सकते हैं, चाहे वो जननायक जनता पार्टी से विधायक बने, चाहे वो बीजेपी में जाकर के विधायक बने, लेकिन नाम तो बहुत सारे हैं। और सबसे प्रमुख बात आ जाती है कि एक तो कैंडिडेट का खुद उतर जाना और दूसरा फिर उनको नेताओं का सपोर्ट करना। इसमें एक प्रमुख बात एक और भी है दोस्तों कि कांग्रेस की जो रणनीति है उसी के तहत कांग्रेस पार्टी अपने सर्वे कर रही है। प्राइवेट एजेंसी से सर्वे हो चुके हैं और अब कांग्रेस अपने संगठनात्मक और जो कांग्रेस आला कमाना है वो सर्वे भी करवा रहा है अपना एक सर्वे की रिपोर्ट क्या आएंगी, कौन से क्षेत्र में कौन सा नेता जिताऊ होगा। लेकिन दूसरी तरफ कांग्रेस के दोनों धड़ों के नेताओं ने अपने कैंडिडेट मैदान में उतारने भी शुरू कर दिए हैं। अब जब सर्वे की रिपोर्ट ही नहीं होंगी और नेताओं को प्रत्याशी बना दिया जाएगा तो फिर चुनाव परिणाम कैसे होंगे? अगर सहमति नहीं होगी नेताओं के बीच में तो चुनाव परिणाम कैसे होंगे, देखने वाली बातें ये होंगी। लेकिन कांग्रेस के जो प्रदेश प्रभारी हैं दीपक बाबरिया, ये तो ठीक है कि पांच सीट जीतने के बाद हौसले बुलंद हैं, लेकिन साथ ये भी देखना होगा कि जो वोट शेयर था या सीट लेने की बात है तो भारतीय जनता पार्टी 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी के बावजूद भी हरियाणा में पांच सीट जीतने में कामयाब भी रही।
अगर वोट शेयर की बात आ जाती है तो फिर वोट शेयर में भी बीजेपी ने कांग्रेस से पीछे कहीं नहीं रहे, भले ही उनका वोट शेयर घटा जरूर। जो भारतीय जनता पार्टी का अपना वोट शेयर था वो कम तो हुआ, लेकिन कांग्रेस के लिए चुनौती ये है कि उनका केवल वोट शेयर बढ़ाने से काम नहीं चलेगा। काम चलेगा कि जब उनके नेता और कार्यकर्ता मजबूती के साथ उतर करके मैदान में होंगे। भले ही दीपक बाबरिया अपना नजला, अपना गुस्सा गिरा सकते हैं, लेकिन जो कांग्रेस पार्टी की सेहत के लिए ठीक है वो तो सबसे बेटर तो यही है कि इनके नेता कार्यकर्ता मिल करके चलें। और आप मान लें तो कांग्रेस के आला कमान ने जो संदेश भी दिया, चाहे राहुल गांधी ने चाहे मल्लिकार्जुन खड़गे ने, कांग्रेस के नेताओं को संदेश भी दिया कि मिलजुल कर चलते हुए दिखाई दें, एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी ना करें। भले ही कुछ दिनों के लिए पोस्टर्स के अंदर पोस्टर बॉय दोनों गुटों के नेता बन गए। kumari selja के पोस्टर्स के अंदर उदय भान जी और भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी पहुंचे, तो दीपेंद्र हुड्डा के पोस्टर में सैलजा भी दिखाई दी, लेकिन वो खाना पूर्ति रही, दिखावा रहा। आप आगे आप देखें तो आज नारनौंद में जो रैली हुई kumari selja की, उसके अंदर उन पोस्टर्स में ना तो उदय भान जी थे ना भूपेंद्र सिंह हुड्डा थे। और इसी प्रकार अगर दीपेंद्र हुड्डा आए तो उनके समर्थकों के पोस्टर्स में कहीं kumari selja नहीं थी। अब सबसे प्रमुख बात यही आ जाती है कि रणनीति कमेटी में बैठकों, रणनीति कमेटी की बैठक में नेताओं का इकट्ठा ना होना, एक दूसरे के लिए जो प्रचार अभियान चल रहे हैं उनके अंदर एक दूसरे नेताओं के गुटों के नेताओं में तवज्जो ना देना, उनकी सभाओं में ना जाना, इन सबसे तो कार्यकर्ताओं के बीच में और जनता के बीच में संदेश अच्छा नहीं जाता। लेकिन कांग्रेस आला कमान भी इसकी रणनीति को ज़रूर बना रहा होगा कि किस प्रकार से अपने नेताओं को वो एक माला में पिरोए हुए मोतियों के समान दिखाई देने का प्रयास करेगा। वैसे आपको क्या लगता है कि कांग्रेस के अंदर क्या अब भी कोई गुटबाजी है और या फिर जो दीपक बाबरिया कह रहे थे ये केवल मीडिया की देन है? आपको क्या लगता है कि अगर गुटबाजी है तो फिर क्या उसके बावजूद भी कांग्रेस को फ़ायदा होगा और या फिर चुनाव में इसका नुकसान उठाना पड़ सकता है? और आपको क्या लगता है कि क्या 2024 के विधानसभा चुनाव में हरियाणा के अंदर कांग्रेस सरकार बनाने में कामयाब हो सकती है? कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहे Desh Rojana.